हाई एब्लोग वेलकम बेक टो अनादर निव ब्लोग मैं हूँ रफीक एहमाद उमीद करता हूँ आप लोग सब ठीक होंगे और फिर से स्वागत एक ने ब्लोग में और ये ब्लोग जो मैं सूट कर रहा हूँ ये बड़ा ही मज़ेदार होने वाला है क्यूकि मैं इस टाइम पे हूँ परगती मैदान से ठीक खोड़ा पहले आईटियो के पास और जी ट्वेंटी जो की आठ नो और दस सेप्टेमर दो हैजर को सम्मीट होने वाला है उसकी जो है रोड की ब्यूटिफिकेशन क्या है कैसी दीख रही अब सड़के रीकंस्ट्रक्शन होने के बाद क्य नजारे हैं वो आज इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्स्क्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना अब आपको मैं नजारे दिखाने वाला हूँ यह दीन की रोशनी में दिखाने वाला हूँ फिर एक अगर रिस्पॉंस टीक मिला तो नाइट की भी एक ब्लॉग जो है वीडियो बना के और अपलोड करूँगा वो भी पड़ा खुबसूरत लगने वाला है क्योंकि नाइट में मैं देख चुका हूँ इतनी रोड पे लाइटिंग और गंले हरियाली और एक खुबसूरत के लिए पेंटिंग यह सारी चीजे बहुत घ्तरीन तरीके से किया हुआ है वही चीजे जो है शेयर करूंगा तो यह इलाज वह यह दीन का अपलोड कर रहा हूं और रात को फिर मैं दो दिन बाद जो है वो अपलोड करूंगा तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चै साइड कितनी हरियाली कितनी गमले और कितनी घुपसूरती है वो आगे आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है यह परगती मैदान के ठीक थोड़ा सा पहले है रेर लाइट के पास और यही पर बोर्ड लगे हुए है चारों तरफ बोर्ड लगे हुए है और यहा चले जहां पर ट्रेट फेकर वहार लगता है उससे आगे जो है वो बिल्डिंग है जहां पर सम्मिट होने वाली सारे बीड पीस जो है वो इसी रोड से जो है प्रॉस करेंगे और यहां पर पहुचेंगे अभी भी जो है रिंग का स्ट्रक्शन जो है वह जारी है गमले तो यह साइड रोड कुल सफेर हो रहा है बिलकुल साफ और गमले रक चुके हैं बिलकुल नए गमले और पेन्ट किया whole सारा जो है वहतु आने बहुत्री इसमें वैसे पब्लिक के लिए जो है ने अंट्री इस रोड पे नहीं होगी और अभी से ही सेक्यूरिटी जो है वो पूरी दिखने को मिल रहा है रोड के दोनों साइट और ये जो है में गेट रहेगा सम्मीट का और ये विल्डिंग में सम्मीट होने वाली है ये देखिए पूरी तरह से तयार हो चुका है सारी तयारियां कम्प्लिट हो चुकी है और ये खुबसूरत रगवे अभी जो स्टेचू है पीछे निकल गया इसमें लाइटिंग वाटिंग बहुत सारी है और रोड जो है वो पूरी तरह से फुल मेंटेन में है बहुत सुन्दर है रोट के दोनों साइड जो है जगा जगा थोड़ी थोड़ी दूर में G20 का बोर्ड लगे हुए हैं और बहुत सारे लगे हुए हैं और ये भी एक गेट है यहाँ पे भी पूरी फुल सेक्यूरिटी है और दोनों तरफ जो है G20 का बोर्ड लगे हुए हैं गमले इतने बढ़ियां और इतनी खुबसुरत जो है फजा हुआ है क्यामरे को है जो है ट्राफिक में चल रहा हूँ तो क्यामरे उतना क्वालिटी का नहीं है कि वो सारी चीज़े कैप्चर करके आप तक पहुचा सके आप अब जो है वो वर्कर लगे हुए है और तरफ से तने वह गमले इतने सारे गमले लगा है दोनों यह पीडवलिय के तरफ से जो है ओ गमले गमले नजर आ रहे हैं दोनों साइड के और काफी खुबसुरत है यह तो धीन के नजा रहे हैं और रात में लाइटिंग बहुत खुब फुरत ये सारे लैंप वेंग जो है वो लग गए हैं पीछे लगे हुए हैं इधर तो आगे नहीं लगा हुआ है लेकिन इसमें जो वो बैलेडी लाइट्स होती हैं वो लगी हुई है अंडर पास के दोनों साइड देखें कितनी खुबसूरत सी पेंटिंग है बिल्कुल जो है ने साफ सा पेंटिंग करके और एक खुबसूरती का नजारा मिल रहा है और ये परगती मेदान से अब आगे की तरफ बढ़ रहे हैं और रोड बिल्कुल फुल मेंटेन में है बिल्कुल सफाई है दोनों साइड जो है आप देख सकते हैं कितनी फुल मेंटेन में है और अभी भी जो है वो काम पुरी तरह से हुआ नहीं है अभी भी लोग वरकर और इंपलाई जो है वो काम करी रहे हैं कर दो घस अच मैंन झाल, झाल, और भी को अफिछ, बार में तकत कर दोन दिर थोग्ञवर साथ-टूपर, झाल, एक फर शफिता है, जर बार भूदाल, बार में पर बार, जर खजए लग़ें, ते बार होगं थोगाओं प्रचल जरी प्रफर प्रस अटिक वैंने प्र स्वस् अब इस ब्लॉग को यहीं पर एंड कर रहा हूँ अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना बेल आइकन को प्रेस कर देना फिर जल्दी मिलते हैं एक नए ब्लॉग